कोरोना की वैक्सीन लगवाने वालों के लिए बुरी खबर कोरोना की वैक्सीन बनाने वाली कमपनी ने कोट में कबूला सच कोवी शील्ड वैक्सीन से हो सकता है हार्ट अटैक, ब्रेंस्ट्रोक अगर आप बीमार है और आपको दी जाने वाली दवा ही आपकी मौद बच जाए सोचिए जिस दवा को आपको ये कहकर दिया जा रहा हो कि इससे आप बिल्कुल ठीक हो जाएगी और बार में पता चले कि इस दवा से आपको हार्ट अटाक और ब्रेन स्ट्रोक का खत्रा है तो क्या होगा देर ये नहीं यह मिसलिए कह रहे हैं कि कोरोना जैसी जान लेवा प्रिमारी से बचाने के लिए भारत में लोगों को कोवी शील्ड नाम की वैक्सीन दी गई थी वैक्सीन को महामारी से निपटने में बेहत कारगर बताया गया मौजूदा सरकार ने भी वैक्सीन को सेफ बताया और देशवासियों से वैक्सीन लगवाने की वकालत की थी लेकिन जो खबर अब कोविशील को लेकर आई है उसे सुनकर एक बार आप भी सन हो सकते हैं क्योंकि वैक्सीन बनाने वाली कंपरी एस्टरजेनिका ने ब्रिटेन के हाई कोट में कबूल किया है कि इस वैक्सीन को लेने वालों को गंबीर साइड एफेक्स हो सकते हैं वैक्सीन को लेकर आशंका पैदा कर रहे हैं अफवाएं फेला रहे हैं वो भोले भाले भाई बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं ऐसी अफवाओं से सतर्क रहने की जरूरत है मैं भी आप सबसे समाज के प्रभुद्ध लोगों से युवाओं से अनुरोध करता हूँ कि आप भी वैक्सीन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें दोनों वैक्सीन को विसील को वैक्सीन पूरी तरह से जाची परकी है पर हमारे वैज्ञानिकों ने हर कसोटी पर खरा कसा है उसके बाद लगाने का देश तरह फैस्पला किया है एक ऐसी महामारी जिसने दुनिया भर में तबाही मचा दी कोरोना जिसने ना जाने कितने बच्चों को यतीम कर लिया ना जाने कितनी मा की गोत पोजार दिया और ना जाने कितनी सुखागनों के सिंदूर मिटा दिये और इसी कोरोना से निपटने के लिए ऐस्टरजेनिका कमपनी ने भारत में कोवीशील वैक्सीन को सीरप इंस्टिटूट अफ इंडिया के साथ मिलकर पूने में तयार किया था जिसके बाद भारत समेथ दुनिया भर के करोडों लोगों को लगाया भी गया इसे वहीं मावारी के करीब चार साल बाद अब वैक्सीन बनाने वाली कमपनी ऐस्टरजेनिका ने ब्रिटेन की हाई कोट में कबूल किया है कि कोवीशील वैक्सीन से थ्रोंबोसाइटोपेनिया सिंड्रोम हो सकता है थ्रोंबो साइटोपेनिया सिंड्रोम से शरीर में खून के ठकी जमने लगते हैं या बॉडी में प्लेटलेट्स तेजी से गिरने लगती हैं बॉडी में ब्लड प्लॉट की वज़े से ब्रेन स्ट्रोक या कार्डियकरिस्ट का खत्रा बन जाता है ये बावला खुला भी कुछ ऐसी ही जब कोवीशील्ड बनाने वाली कमपनी के खिलाफ ब्रिटेन के शक्स ने केस तच कराया और आरूप लगाया कि वो ऐस्टोजेनिका की वैक्सीन की बज़े से थ्रोंबो साइटोपेनिया सिंड्रोम की समस्या से जूच रहा है साथी वो ब्रेन डामिज के शिकार भी हो गया है वहीं अब कमपनी के कबूल नामे से ये क्लियर हो गया है कि वैक्सीन की डोज ने गंबीर खत्रों को नियोता तो दिया है जिसके बाद कमपनी की कोरोना वैक्सीन के खिलाफ दर्जन भर से जादा लोगों ने कोट का रुख किया है और मुआफ़े की मांग भी की है लंबी कानूनी प्रोसेस के बाद एस्टोजेनिका कमपनी ने साइड इफेक्स की बाद कबूल ली है अब सवाल उठता है कि आगे क्या होगा अगर कमपनी कुछ खास मामलों में वैक्सीन की वज़े से गंबीर बिमारी या मौत होने की बात मानती है तो उसे भारी मुआफ़ार देरा पड़ सकता है भारत में भी कोरोना महमारी के बाद हार्ट अटैक के मामलों में बन्हुतरी दर्च की गई है 18 साल से लेकर 45 साल तक के लोगों ने हार्ट अटैक से अपनी जान गबाई है वहीं कई मरीजों की जाच के दौरान पता चलाए कि हार्ट की आर्ट्री में खून के ठके बन गए थे ठके बनने से हार्ट को ब्लड पंप करने में परिशानी हुई और दिल का दौरा पढ़ने से मरीज की मौत हो जिसके बाद कुरोना की वैक्सीन को शक की निगाउं से दिखा जाने लगा लेकिन देश के स्वास्त मंत्री मनसुक मंडाविया खुद सामने आये और आरोपो को सिरे से खाली सकर दिया था आज किसी को स्ट्रोक आता है तो कहते है कि एक कोविड वैक्सीन के वज़़े से स्ट्रोक आता है आईसी एमार ने डीटेल स्टडी उसके पर कर लिया हाट अटेक के लिए वैक्सीन रिस्पोंसिबल नहीं है लेकिन आप कोरोना वैक्सीन मनाने वाली कमपनी के कबूल नामे के बाद हाट अटेक और वैक्सीन के तार आपस में जुड रहे है जिसे भारत में भी वैक्सीन को लेकर विवात बढ़ने की आशंका है क्योंकि वैक्सीन बनाने वाली कमपनी ने खुद ये बाद कोर्ट में कबूली है कि उसकी वैक्सीन से खून में ठके जम सकते हैं इस कबूल नामे के बाद कोट में आगे की कारवाई क्या मोड लेगी इस पर सभी की नज़े रहेंगी लेकिन इतना तेह है कि वैक्सीन को लेकर भारत में भी सवाल उठेंगे साथ ही ब्रिटन की तरह भारत में भी कोट केस की बाड़ा सकती है